उन प्यार के हसीन पलों में ये पांच चीज़ें हैं जो आपको बिल्कुल नहीं करनी है। बहुत सारी फीमेल ना ऑफेंड हो जाती है क्योंकि पुरुष ये गलतियां कर देते हैं और फिर वो कंटिन्यू नहीं करती हैं। अगर आप और आपका पार्टनर एक्चुअली इंटीमेट है तो ये पांच चीज़ें भूल कर भी नहीं करनी है। क्या है ये पांच चीज़ें, इसके लिए आपको वीडियो को अंत तक देखना पड़ेगा। Hi, I am doctor Neha Mehta, मैं एक रिलेशनशिप काउंसलर हूँ और काफ़ी सालों से प्रैक्टिस कर रही हूँ। ये गलतियाँ यूजली मेल्स करते तो उनको समझ नहीं आता कि क्या हो गया, ऐसा क्या हुआ था कि वो मुझसे फिर से बात नहीं कर रही है। डिटेल तक देखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है ये वीडियो। सबसे पहली गलती जो हम कर देते हैं ना अपने पार्टनर के साथ इंटीमेट होते हुए कि हम ना किस नहीं करना चाहते। हमें ऐसा लगता है कि सफोकेशन हो रहा है या कई लोगों को बहुत ज़्यादा एस टी एस के चांसेस रहते हैं, वो ना ऑटोमेटिकली आता है। उसके लिए आपको डरना नहीं है कि मुझे किस करना नहीं आता, मैं कैसे करूँगा, ये ऐसे होगा या नहीं होगा। It has to go automatically. आप नॉर्मल जैसे किसी अपने हैंड को किस करते हैं ऐसे ऑटोमेटिकली आप किस कर सकते हैं। बहुत बार आपका पार्टनर को किस करना आता होता है तो आपको इतना प्रेशर नहीं लगाना होता। तो go it smooth, go it slow. Maybe kiss करने से कभी भी परेशान मत हो और ये मत सोचो कि hi that will be really comfortable, because girls always want it. Second number पे जो ध्यान रखना है वो है बहुत ज़्यादा इंटेंसिफाई किसेस या हम लव बाइट्स ना दें। बहुत बार हम इतना इंटेंसिफाई हो जाते हैं कि आपके पार्टनर को पेन होने लग जाता है, आपको नहीं समझ में आता कि वो लव बाइट में कन्वर्ट हो रहा है, क्योंकि हमारे अंदर एग्रेशन बहुत होता है, हम बहुत अच्छे से करना चाहते हैं, तो बहुत बार ये आपके पार्टनर को अनकंफर्टेबल फील कराता है। Definitely do ask, does she wanted there, उनको चाहिए लव बाइट्स है मेल पार्टनर को, क्योंकि मेल्स को यूजली लव बाइट से बहुत इरिटेशन होती है। तो इस तरीके से कंसेंट लेके अगर आप लव बाइट्स प्रैक्टिस करेंगे that is very good. Third जो चीज़ फीमेल्स को बहुत ज़्यादा ऑफेंड करती है वो है सेम तरीके से सेक्स करना। कुछ नया नहीं ट्राई करा, पिछली बार भी वही, इस बार भी वही, कोई फोर प्ले की नई टेक्निक नहीं यूज़ की, कोई अच्छे से बात नहीं की है, मे बी थोड़ी सी डर्टी टॉक्स नहीं की हैं, थोड़ा सा मेंटल प्रिपरेशन नहीं किया है। ऐसे में फीमेल डेफिनेटली ऑफेंड हो जाती है और फिर उन्हें लगता है कि मे बी सिर्फ ये सेक्स मुझसे चाहता है इसलिए कर रहा है क्योंकि उसने मेरे प्लेजर के बारे में ध्यान नहीं दिया है। तो नए नए तरीके ट्राई करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत जल्दी जल्दी करने की कोशिश करते हैं कई पुरुष, उन्हें ऐसा लगता है कि फटाफट से करो, फटाफट से ख़त्म करो, मेरा निकलने वाला है, ऐसा तो नहीं हो जाएगा। कई बार हम बाहर रूम्स में होते हैं तो हम बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होते हैं, तो बहुत जल्दी जल्दी नहीं करना है। सेक्स का मतलब ही होता है, जैसे मैं बोलता हूँ ना कि आप ड्रिंक कर रहे हो तो एकदम से चार पैग नहीं खींचने होते, keep it slow, keep it that मज़ा, सेंसेशन हमेशा स्लो स्लो करने से आता है। एकदम से क्लाइमेक्स तक पहुंचना या एकदम से किसी चीज़ को पाने की कोशिश करना कभी भी आपको प्लेजर्स पे नहीं लेके जाती। पांचवी चीज़ जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो हम अपना ध्यान कहीं और रखते हैं। मे बी हम कर रहे हैं लेकिन हमारा हमारे फ़ोन पे ध्यान है, हमें किसी चीज़ का डर लग रहा है, हम किसी और से बात कर रहे हैं, मे बी हमारी पार्टनर हमसे बात करने की कोशिश कर रही है, नहीं कर रहे, सेक्स कर रहे हैं, ध्यान कहीं और है, किसी और चीज़ से डर रहे हैं, तो डेफिनेटली वो पल जो है ना, जो आपके इंटीमेट टाइम्स हैं जिसमें आपको फीलिंग आनी चाहिए, वो ख़राब हो जाती है। अगर आपकी शादी भी हुई हुई है, आप अपनी गर्लफ्रेंड से मिलने जाते हैं, आपका फर्स्ट टाइम है, ये सारी टिप्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप ये कर रहे हो ना तो प्लीज़ मत करो क्योंकि वो इंपॉर्टेंट पल ख़राब हो जाएंगे।
आशा करती हूँ मेरी वीडियो आपके डाउट्स को क्लियर कर पाई है। और वीडियो लाएंगे, ये सेंसिटिव पलों की जो इंपॉर्टेंस है ना, ये डॉक्टर नेहा ही बताती है, इसलिए अभी जाके चैनल को सब्सक्राइब करें।